हमारे YouTube channel में आपका स्वागत है। छत्तीसगढ़ जनरल नॉलेज में हम इस वीडियो में खनिज संसाधन टापिक का अध्ययन करेंगे और खनिज संसाधन टापिक से जुड़ी साठ से ज़्यादा प्रश्नों का अध्ययन इस वीडियो में हम करेंगे और मैप के अनुसार जानेंगे कि कौन-कौन से क्षेत्र में कौन-कौन सी खनिज पाई जाती है। इसमें हम सबसे पहले देखेंगे फ्लोराइड खनिज का। फ्लोराइड खनिज मैप में देखें तो राजनांदगांव जिला और महासमुंद जिला में पाया जाता है। फ्लोराइड खनिज छत्तीसगढ़ के महानदी बेसिन में पाया जाता है और ये दो जिला है जो महानदी बेसिन के तहत आता है, राजनांदगांव और महासमुंद। इसके अलावा एक और क्वेश्चन पूछा गया था सीजीपीएससी द्वारा कि गोल्ड फ्लोराइड किस जिला में पाया जाता है, तो आंसर है महासमुंद जिला में गोल्ड फ्लोराइड खनिज पाया जाता है। छत्तीसगढ़ में फ्लोराइड खनिज महासमुंद जिला के चूराकुट्टा, मकरमुत्ता और घटकछार में पाया जाता है। इसके अलावा राजनांदगांव जिला के चांदी डोगर में फ्लोराइड खनिज का भंडार है। हमें फ्लोराइड खनिज को बिल्कुल ही याद रखना है क्योंकि इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। छत्तीसगढ़ प्रदेश में देश के कुल भंडारण का दो दशमलव सात पाँच प्रतिशत फ्लोराइड खनिज का भंडार है। यदि मिलियन टन में कहे तो जीरो दशमलव पाँच पाँच मिलियन टन का भंडार छत्तीसगढ़ में है फ्लोराइड खनिज का। दूसरा हम देखेंगे ग्रेनाइट खनिज का। ग्रेनाइट खनिज छत्तीसगढ़ में दक्षिण छत्तीसगढ़ में पाया जाता है। इसे आकारिकी पत्थर भी कहते हैं। यह प्रदेश छत्तीसगढ़ के दक्षिण भाग में पाया जाता है। इनका रासायनिक संगठन होता है क्वार्टजाइट, फेल्सपार, माइका का मिश्रण होता है ग्रेनाइट खनिज। छत्तीसगढ़ में लगभग देश का जीरो दशमलव एक तीन प्रतिशत ग्रेनाइट खनिज का भंडार है। हम राज्य में ग्रेनाइट क्षेत्र की बात करें तो कांकेर जिला, कोंडागांव जिला, दंतेवाड़ा जिला और सुकमा जिला में ग्रेनाइट खनिज का भंडार है। हम एग्जैक्ट स्थान की बात करें तो कांकेर जिला में कन्हारपुरी, दंतेवाड़ा जिला में कहे तो भूसारास और कोंडागांव जिला में कहे तो फारसगांव। इसी तरह सुकमा जिला में एर्राबोर और कोंट क्षेत्र में ग्रेनाइट खनिज का भंडार है।
अगला हम देखेंगे ग्रेफाइट खनिज। मैप में देखें तो ग्रेफाइट खनिज दक्षिण छत्तीसगढ़ दंडकारण्य के प्रदेश में पाया जाता है और बीजापुर जिला और बस्तर जिला इसमें प्रमुख है। राज्य में बहुत ही अल्प मात्रा में ग्रेफाइट खनिज का भंडार है और प्रदेश के दक्षिण अर्थात दंडकारण्य के पठार प्रदेश में पाया जाता है। बस्तर जिला के केरला पार क्षेत्र और बीजापुर जिला के गिल, गीचा तथा मोडेनार क्षेत्र में ग्रेफाइट खनिज का भंडार है। इसके अलावा हम देखेंगे अगला केओलिन खनिज। प्रदेश में केओलिन खनिज मैप में देखें तो राजनांदगांव जिला में पाया जाता है। केओलिन खनिज को चीनी मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। इनमें से हर लाइन इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें हर खनिज में दो से चार लाइन ही याद रखना है, इसलिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं। यदि आपने लोहा, कोयला, चूना पत्थर, टीन और बहुत ही इम्पोर्टेंट रहते हैं जो ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनका भी वीडियो बनाया गया है, नीचे लिंक दिया गया है, वहाँ से आप और खनिज संसाधन टॉपिक का अध्ययन कर सकते हैं। इसमें हम जो छूट गए हैं और इम्पोर्टेंट होते हैं खनिज संसाधन टॉपिक का, उसको इसमें शामिल किए हैं और ये खनिज संसाधन टॉपिक का अंतिम वीडियो है। राजनांदगांव देखें तो छत्तीसगढ़ मैप में पश्चिमोत्तर जिला होता है, पश्चिम में स्थित है, मध्य पश्चिम में राजनांदगांव जिला। राज्य में केवल राजनांदगांव जिला में ही केओलिन खनिज का भंडार है, ये याद रखना है। राज्य का एकमात्र जिला है जहां केओलिन खनिज का भंडार है। हमें बस इतना ही याद रखना है, केओलिन खनिज को चीनी मिट्टी कहते हैं और राज्य में केवल राजनांदगांव जिला में इसका भंडार है और पाया जाता है। अगला खनिज है क्वार्टजाइट खनिज। मैप में देखिए क्वार्टजाइट खनिज तो राजनांदगांव, कांकेर, बस्तर, दंतेवाड़ा, सुकमा क्षेत्र में पाया जाता है। ये जो क्षेत्र है ये दंडकारण्य प्रदेश का क्षेत्र है जहां क्वार्टजाइट खनिज का भंडार है। कांकेर जिला के सालेतराई परसापाली क्षेत्र में क्वार्टजाइट खनिज पाया जाता है। इसके अलावा राजनांदगांव जिला के अमलीडीह, डोंगरगढ़, बोरतालाब क्षेत्र में क्वार्टजाइट खनिज का भंडार है। हमें क्वार्टजाइट खनिज में क्षेत्र को ही याद रखना है। दंतेवाड़ा जिला में नागफनी और तुमनार क्षेत्र में क्वार्टजाइट खनिज का भंडार है। इसके अलावा बस्तर जिला के डिलमिली क्षेत्र में क्वार्ट्जाइट खनिज पाया जाता है। इसके अलावा सुकमा जिला की गोजिया डोगरी, एक तरह से हमें क्षेत्र याद करने से ये होता है कि कौन से क्षेत्र किस जिले में है ये भी याद हो जाते हैं। यदि कभी गोंजिया पहाड़ी कहाँ है पूछे तो सुकमा जिला में है, क्योंकि छत्तीसगढ़ ही में पहाड़ी को डोंगरी कहते हैं। डोंगरी अर्थात एक छोटा सा पहाड़ होता है जिसे डोंगरी कहते हैं। ये भी याद रखेंगे, सुकमा जिले के गोंजिया डोंगरी अर्थात गोंजिया पहाड़ में क्वार्ट्जाइट खनिज का भंडार है। प्रदेश में देश के कुल क्वार्ट्जाइट खनिज का दो दशमलव दो सात प्रतिशत भंडार छत्तीसगढ़ में है। अगला हम देखेंगे गार्नेट खनिज। गार्नेट खनिज मैप में देखें तो गरियाबंद जिला और बीजापुर जिला में पाया जाता है और यहाँ गार्नेट खनिज का भंडार है। गरियाबंद जिला के गोहेकला, दुहुमकोट, केंदुवन, लाटापारा में गार्नेट खनिज का भंडार है। इसके अलावा बीजापुर में कहे तो बीजापुर में भोपालपट्टनम क्षेत्र में गार्नेट खनिज का भंडार है। हमें इन खनिजों में केवल क्षेत्र को ज़्यादा याद रखना है कि कौन से क्षेत्र में पाया जाता है। हम गार्नेट खनिज की बात करें तो दंडकारण्य प्रदेश के बिलासपुर जिला में और धमतरी महासमुंद उच्च भूमि जो कि महानदी बेसिन का भाग होता है उस प्रदेश में गरियाबंद क्षेत्र में गार्नेट खनिज का भंडार है। अगला आता है फायर क्ले खनिज। मैप में देखें तो फायर क्ले खनिज कोरिया और सूरजपुर जिला में पाया जाता है। मैप में देख सकते हैं कोरिया जिला के वामपुरा और नवापारा क्षेत्र में फायर क्ले खनिज है। इसके अलावा सूरजपुर जिला के विश्रामपुर क्षेत्र में फायर क्ले खनिज का भंडार है। हमें बस क्षेत्र को ही याद रखना है। यदि आप याद रखना चाहेंगे तो प्रदेश में 21 मिलियन टन फायर क्ले खनिज का भंडार है और ये भंडार देश के कुल भंडार का दो दशमलव नौ नौ प्रतिशत है। लगभग तीन प्रतिशत फायर क्ले का भंडार है छत्तीसगढ़ में। अगला हम देखेंगे गैलेना अयस्क खनिज। मैप में गैलेना अयस्क खनिज कई सारे जिलों में विस्तृत है, इसलिए चिन्हित नहीं किया गया है। हम इसमें जानेंगे गैलेना सीसा का अयस्क होता है। दंतेवाड़ा की झिरका एवं बीजाम क्षेत्र में गैलेना इसका अयस्क पाया जाता है। इसके अलावा बिलासपुर और दुर्ग जिला में भी गैलेना अयस्क पाया जाता है। इसके अलावा राजनांदगांव जिला के चिचोली, करमतला क्षेत्र में तथा महासमुंद जिला के बीजरा भाठा तथा खुर्सी पहाड़ी में गैलेना अयस्क का भंडार है। हमें इतने सारे क्षेत्र को याद रखने हैं जो कि गैलेना अयस्क क्षेत्र है।
इसके बाद आता है महत्वपूर्ण खनिज, और इससे ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं क्योंकि ये वन लाइनिंग होते हैं और एक जगह या दो जगह ही केवल ये खनिजें पाई जाती है। इसमें सबसे पहला है प्राकृतिक गैस का भंडार कहाँ है। ये एग्जाम में पूछे जा चुके हैं क्योंकि ये वन लाइनिंग है और ये हम विस्तृत रूप से नहीं पढ़ते हैं, इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और इसे किसी न किसी एग्जाम में अब तक पूछे जा चुके हैं। प्राकृतिक गैस का भंडार कहाँ है तो कोरिया जिले के सोहागपुर तहसील क्षेत्र में प्राकृतिक गैस का भंडार है। इसके अलावा प्राकृतिक गैस और पेट्रोलियम गैस नवीनतम स्थल खोजा गया है जांजगीर चांपा जिला में भी। पेट्रोलियम खनिज का भंडार कहाँ है तो आंसर है सरगुजा जिला में पेट्रोलियम खनिज का भंडार अनुमानित है। सल्फर युक्त गर्म पानी क्षेत्र है तो बलरामपुर का ताता पानी क्षेत्र सल्फर युक्त गर्म झरना का एक झील है। एस्बेस्टास खनिज कहाँ पाया जाता है तो आंसर है बस्तर एवं दुर्ग जिला में। मैंगनीज खनिज बिलासपुर के कुंदारवाही क्षेत्र में पाया जाता है। इसे एक बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि प्रदेश में मैंगनीज खनिज कहाँ पाया जाता है तो बिलासपुर के कुदरवाही क्षेत्र में पाया जाता है। इसके अलावा हमें कांकेर जिला को भी याद रखना है, कांकेर जिला में भी मैंगनीज खनिज पाया जाता है। ज़्यादातर जो मैंगनीज खनिज होता है वो चूना पत्थर डोलोमाइट का क्षेत्र होता है। सोप स्टोन खनिज कवर्धा जिले के बंदर मुक्ता क्षेत्र में पाया जाता है और वहाँ इसका भंडार है। इसके अलावा हम कहें लाइम स्टोन खनिज तो ये कवर्धा जिले के पंडरिया क्षेत्र में पाया जाता है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि प्रदेश में संगमरमर का पत्थर कहाँ पाया जाता है तो बस्तर जिला में संगमरमर का पत्थर पाया जाता है। आप इसे तो बिल्कुल ही याद रखें क्योंकि इसे पूछा जा चुका है एग्जाम में। इसके अलावा ठिनठिनी पखना पत्थर एग्जाम में पखना लिखता है या ठिनठिनी पत्थर कहे तो ये सरगुजा जिला में पाया जाता है। ध्यान देंगे ये सरगुजा जिला में ठिनठिनी पखना या पत्थर पाया जाता है, इसे एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला है गेरू खनिज का भंडार सर्वाधिक कहाँ है तो बस्तर जिला में गेरू खनिज का सर्वाधिक भंडार है। यदि जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक जरूर करें।